Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बाजू की बहुत ही सुंदर सी डिजाइन बनाएंगे। यहाँ पर हमारी बाजू की लंबाई सात इंच है, एक इंच का हमने यहाँ पर मार्जिन लिया है और बाजू की चौड़ाई हमने आठ इंच रखी है और यहाँ पर बाजू की मोरी पाँच इंच रखी है। तो अब हम यहाँ पर डिजाइन कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के सात इंच पर निशान लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, दो इंच दो पॉइंट पर निशान लगाएंगे। इसी तरीके से यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, गहराई में एक इंच पर निशान लगा देंगे और कुछ इस तरह से तिरछे में लाइन खींचेंगे। यहाँ पर भी इस तरह से तिरछे में लाइन खींचेंगे। तो इसी तरीके से हम यहाँ पर नीचे की तरफ भी डिजाइन बना लेते हैं। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। यहाँ पर भी आधा इंच का मार्जिन लेंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी निशान से कटिंग करेंगे। आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से बाजू की डिज़ाइन बनाई है। तो यहाँ पर मैंने एक साथ में दोनों बाजू के लिए डिज़ाइन कटिंग करी है। तो इसको हमें कपड़े पर चिपका लेना है। तो यहाँ पर मैंने प्रेस से कपड़े पर चिपका लिया है और इसको मैंने देखिए चारों तरफ से सिलाई भी लगा दी है। फिर हम यहाँ पर बाजू को लेंगे और इसमें बीच सेंटर पर निशान लगाएंगे और इसी निशान के बीच सेंटर पर हमें डिजाइन को रख लेना है और रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हमें सिलाई लगानी है। सिलाई हम यहाँ पर पेपर पेस्टिंग के ऊपर नहीं लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई को लगा लिया है। इसी तरीके से यहाँ पर भी सिलाई लगा लेते हैं। और सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पर इस तरह से कटिंग करेंगे। चारों कॉर्नर पर हमें कटिंग कर देना है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस तरह से कटिंग करेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा और कटिंग कर देंगे। फिर हम यहाँ पर इसको अच्छे से सीधा करेंगे। इसको भी अच्छे से हमें सीधा कर देना है।
फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, डोरी लेंगे। चार डोरी हमें लेनी है और डोरी की लंबाई हमारी तीन इंच है। फिर हम यहाँ पर दो डोरी को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर दो तीन बार टाँका लगा लेंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक मोती लेंगे और मोती को भी हम यहाँ पर टाँक लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने मोती को टाँक लिया है। अब हम यहाँ पर फिर से डोरी को लेंगे और डोरी को हमें इस तरह से रखना है और रखने के बाद पहले हम यहाँ पर दो तीन बार टाँका लगा लेते हैं। फिर हम यहाँ पर इसमें भी इस तरह से मोती टाँकेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ इस तरह से डिजाइन को तैयार किया है। इसी तरीके से मैंने एक डिजाइन और तैयार करी है। अब हम यहाँ पर इस डिजाइन को इस तरह से रखेंगे, ठीक है। अच्छे से बिल्कुल एक बराबर रख लेना है और रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक डिजाइन को तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पर फिर से डिजाइन को लेंगे और इसको इस तरह से रख लेंगे और रखने के बाद सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से हमें तीसरी डिजाइन को भी सिल लेना है। तो यहाँ पर हमारी डिजाइन बनकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर और डिजाइन बनाएंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर साढ़े तीन इंच चौड़ी एक पट्टी ली है और लंबाई हमें ज़्यादा लेनी है क्योंकि इसमें हम झालर बनाएंगे। तो इसको हमें इस तरह से फोल्ड करके सिल लेना है।
फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें कुछ इस तरह से छोटी छोटी प्लेटें डालेंगे। पूरे में हमें इस तरह से प्लेटें डाल लेनी है। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से झालर को तैयार किया है इसकी चौड़ाई के नाप से। और यहाँ पर मैंने एक पट्टी ली है, इसको मैंने साइड से सिल भी लिया है। तो इसकी चौड़ाई डेढ़ इंच है। तो इसमें भी हमें कुछ इस तरह से छोटी छोटी प्लेटें डाल लेनी है। तो यहाँ पर मैंने झालर को सिल लिया है। छोटी वाली झालर को हम यहाँ पर इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। तो अब हम यहाँ पर इसको इस तरह से रखेंगे। झालर की जो सीधी साइड है वो हमें नीचे की तरफ रखना है और रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसमें दाब सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दाब सिलाई को भी लगा लिया है और इस तरह से हमारी बाजू सिलकर तैयार हो गई है। और सेम इसी तरीके से मैंने दूसरी बाजू को भी सिला है। देखिए कितनी सुंदर सी हमारी बाजू की डिजाइन आई है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.